Hello everybody, how are you all? This is Shakti and आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे अप्रोचेस ऑफ ट्रेड यूनियनिज्म। तो अप्रोचेस का मतलब होता है अभी हम जिन प्रोपाउंडर्स के बारे में पढ़ने वाले हैं इन कमिंग स्लाइड्स इस वीडियो में, उन्होंने अपना एक पर्सपेक्टिव दिया है, अ, on the, uh, uh, topic trade unionism की ट्रेड यूनियंस कैसे बनना स्टार्ट हुई। अ, जो, जो भी वर्कर्स थे उन्होंने एक ग्रुप फॉर्म करके जब ट्रेड यूनियन बनाई तो उनके मन में क्या चल रहा था, मतलब what, uh, drived them to form trade unions. तो सब सारे जितने भी प्रोपाउंडर्स के बारे में हम पढ़ने वाले हैं इस पर्टिकुलर वीडियो में, उन्होंने अपना अपना पर्सपेक्टिव दिया है जिसको हम अप्रोचेस बोलते हैं कि उनके अकॉर्डिंग ट्रेड यूनियंस कैसे बनना स्टार्ट हुई, ट्रेड यूनियनिज्म कैसे इवॉल्व हुआ। So let's start. So the first approach is social psychological approach of Robert Hoxie. In the view of Robert Hoxie, trade union grew up out of social psychological environment of the workers and not purely because of economic reasons. तो रॉबर्ट हॉक्सी के अकॉर्डिंग जो ट्रेड यूनियन जब बनी या इवॉल्व हुई तो उसके पीछे का रीज़न प्योरली इकोनॉमिक नहीं था, उसके पीछे का रीज़न था कि उनका जो सोशल और साइकोलॉजिकल एनवायरनमेंट था। जब वर्कर्स होते हैं, अब एक प्लेस पे जो वर्कर्स हैं वो उनका अक्सर जो सोसा-, सोशल, अ, बैकग्राउंड होता है वो सिमिलर होता है, उनकी थिंकिंग साइकोलॉजिकल, अ, जो एक पर्सपेक्टिव होता है वो सिम-, सिमिलर होता है, उनके टेम्परामेंट सिमिलर होते हैं। तो स-, the workers with similar social background, similar temperaments, उन्होंने क्या करा, they tend to develop a common interpretation of the social situation. अगर एक जैसा सोच, अगर उनकी थिंकिंग एक जैसी है, यानी उनका साइकोलॉजिकल बैकग्राउंड एक जैसा है, उनका सोशल बैकग्राउंड एक जैसा है, टेम्परामेंट्स डाइवर्जेंट नहीं है, मतलब, ए, बहुत ज़्यादा, उम, एक अगर एक एक्स बोल रहा है तो एक वाई नहीं बोल रहा है, दोनों कहीं ना कहीं सिमिलर प्लेटफॉर्म पे अग्री करते हैं, म्यूचुअल हैं दोनों के, अ, थॉट प्रोसेस। तो अगर ऐसे वर्कर्स होते हैं तो वो क्या करते हैं, क्योंकि जिन सिचुएशन में वो काम कर रहे हैं, क्योंकि वो सारे के सारे सिमिलर बैकग्राउंड से होते हैं, सोशल बैकग्राउंड और सोशल, सिमिलर सोशल बैकग्राउंड होने की वजह से उनकी कहीं ना कहीं थिंकिंग भी सिमिलर होती है, और उसी सिमिलैरिटी की वजह से जो उनका वर्किंग कंडीशंस होती हैं, जो उनका, उनके आसपास का जो एनवायरनमेंट होता है उसके बारे में इंटरप्रिटेशन भी उन सबका सिमिलर होता है। तो अगर उनके साथ कोई अनफेयर ट्रीटमेंट हो रहा है तो वो सारे के सारे सेम तरही, तरीके से क्या करेंगे, रिएक्ट करेंगे। तो एज पर रॉबर्ट हॉक्सी जो ट्रेड यूनियंस फॉर्म हुई वो इस वजह से नहीं हुई कि सबका इकोनॉमिक रीज़न था, रादर देन वो इस वजह से फॉर्म हुई क्योंकि जो वर्कर्स थे since they were they belong to a similar social background as well as psychological environment, और विच इज़ वाई उनका जो इंटरप्रिटेशन था about the situation in which they use to work वो सिमिलर था। अगर एक को खराब लग रहा है तो सबको खराब लगता था। सिंस सबको खराब लग रही थी वो चीज़, तो एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग हुई। एक जना अगर आवाज़ उठाएगा किसी चीज़ के अगेंस्ट तो वो इतना इम्पैक्ट नहीं डालेगा, लेकिन अगर उसी चीज़ को दस लोग खराब बोल रहे होंगे तो इट मीन्स कि इट वो खराब है। तो इसी वजह से रॉबर्ट हॉक्सी के अकॉर्डिंग उनका similar social background, similar psychological background and because of which similar thinking of the social situation ये ड्राइव करा कि वो एक ग्रुप फॉर्म करे जिसको हम बोलते हैं trade union. This may come up about gradually or it may be apparent sudden outcome of the organization of like-minded people. It is a result of group psychology which grows out of its environmental conditions and the temperamental characteristics of the members. Temperamental characteristics of the members का मतलब है जो वर्कर्स हैं वो सिमिलर सिचुएशन पे सिमिलरली रिएक्ट भी कर रहे हैं। अब देखो ये बहुत ही कॉमन सिनेरियो है। अगर सपोज लेट्स से सिंस, अ, मैं आपको पढ़ा रही हूँ, तो अगर हम टीचर और स्टूडेंट्स का एक एग्जाम्पल दें, अगर कोई, अ, अगर एक स्टूडेंट को एक चीज़ से प्रॉब्लम है, लेट्स से कोई टीचर पढ़ा रही है और वो अच्छा नहीं पढ़ा रही है, अगर एक बच्चा बोल रहा है कि मुझे टीचर की बात समझ में नहीं आ रही है, तो वो हो सकता है कि उसमें बच्चे का जो इंटरप्रिटेशन लेवल हो वो इतना अच्छा ना हो, रादर देन कि टीचर खराब पढ़ा रही है। लेकिन अगर पूरी क्लास आपको ये बोल रही है कि हाँ जो टीचर पढ़ा रही है वो पूरी की पूरी क्लास को समझ में नहीं आ रहा है, इट मीन्स कि कहीं ना कहीं जो टीचर है उनका पढ़ाने का तरीका कुछ ऐसा है जो पूरी की पूरी क्लास को, अ, नहीं समझ में आ रहा है। तो यहाँ पर क्लास नहीं बल्कि टीचर को अपने आप को चेंज करने की ज़रूरत है, क्योंकि यहाँ पर क्या हो गया, एक, अ, ग्रुप बन गया ना, एक बच्चा बोलता तो उतना इम्पैक्ट नहीं आता। एक बच्चा अगर बोल रहा है कि मुझे मैम की चीज़ें समझ में नहीं आ रही हैं, तो वो क्या हो सकता है कि नहीं, मे बी बच्चा ध्यान ना दे रहा हो, मे बी बच्चे का जो माइंड हो वो कॉन्स-, वो कॉन्सेंट्रेट ना कर रहा हो मैम की टीचिंग में, बाकी सबको समझ में तो आ रहा है ना क्योंकि कोई और नहीं बोल रहा है, इट मीन्स कि बच्चे में कोई प्रॉब्लम है। लेकिन अगर एक बच्चे ने बोला, दो बच्चों ने बोला, तीन ने बोला है, तो हाँ फिर ये समझ में आ सकता है कि यस, फिर टीचर का जो पढ़ाने का तरीका है उसको चेंज करने की ज़रूरत है। Similarly the same example, uh, goes with this, uh, particular, uh, approach also. यहाँ पर क्या बोल रहा है, क्योंकि लाइक माइंडेड पीपल, अ, एक जगह पर जब वर्कर्स काम कर रहे हैं तो वो सिमिलर सोशल बैकग्राउंड से हैं, उनका साइकोलॉजिकल थिंकिंग सिमिलर है, वो एटीट्यूड सिमिलर है, सेम एक पर्टिकुलर कोई भी सिचुएशन है उसको सिमिलरली इंटरप्रेट कर रहे हैं। तो जाहिर सी बात है अगर एक चीज़ एक बच-, एक वर्कर को ख़राब लग रही है तो सब वर्कर्स को अगर ख़राब लग रही है क्योंकि वो सिमिलरली उनका माइंडसेट सिमिलर है, वो लाइक माइंडेड पीपल, पीपल है, तो, तो ज़ाहि-, इसका मतलब है कि एक्चुअली में वो चीज़ एक्चुअली में ख़राब है, उसको चीज़ ठीक करने की ज़रूरत है, और वही लाइक माइंडेड पीपल क्या मिलके एक ग्रुप बनाते हैं ताकि उनका जो प्रेजेंट कंडीशंस है, वर्किंग कंडीशंस, उनको इम्प्रूव किया जाए, और इसी वजह से tradeunion फॉर्म हुई एज पर रॉबर्ट हॉक्सी। अभी रॉबर्ट हॉक्सी ने ट्रेड यूनियंस को क्लासिफाई किया हुआ है, business unionism, friendly uplift union, revolutionary union and predatory union. मैं इसके बारे में आपको इस वीडियो में नहीं बताऊंगी बिकॉज मैंने tradeunion का क्लासिफिकेशन पे एक अलग से वीडियो बनाई हुई है। You can click on the I button, आप उस आई बटन को क्लिक करके उस वीडियो में जा सकते हैं। तो क्लासिफिकेशन अगर आपको समझना है कि रॉबर्ट हॉक्सी ने जो ट्रेड यूनियंस को क्लासीफाई करा था और what is business union, friendly union क्या है, रेवोल्यूशनरी यूनियन क्या है, तो ये मैंने टाइप्स ऑफ tradeunion पे एक अलग से जो वीडियो बनाया है उसमें अब मेंशन्ड है, प्लीज़ आप वो वीडियो देख लीजिएगा। So let's proceed. Second is social approach of Frank Tannenbaum, rebellion approach. As per him, the trade union is a spontaneous outcome in the growth of mechanization. तो अगर इनकी बात करें, फ्रैंक की बात करें, तो इनके अकॉर्डिंग tradeunion क्यों बनी? क्योंकि मशीन्स ने वर्कर्स की जगह लेनी स्टार्ट कर दी थी, ऑटोमेशन हो गया था, मैकेनाइजेशन हो गया था। इसकी वजह, वजह से वर्कर्स को लगने लगा था कि उनकी पोजीशन, क्योंकि जब मैनुअली कोई वर्क होता है तो ह्यूमन रिसोर्स इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि फिर और कौन काम करेगा अगर वर्कर्स काम नहीं करेंगे। लेकिन धीरे-धीरे जब मशीन्स ने टेक ओवर, अ, ले लिया वर्कर्स पे, तो वर्कर्स के, अ, अ, का एक तरह से, अ, उनका एक्सप्लॉयटेशन भी होने लगा ऑब्वियसली, क्योंकि use of machine has led to the exploitation of workers, और बिकॉज उनका एक्सप्लॉयटेशन होने लगा ऑटोमेशन की वजह से, मैकेनाइजेशन की वजह से, इसकी वजह से जो वर्कर्स थे वो रिबेलियन हो गए। वो आउट ऑफ रिबेलियनिज्म उन्होंने tradeunion फॉर्म करी, मतलब एक तरह का प्रोटेस्ट के फॉर्म में, क्योंकि उनकी जगह कहीं ना कहीं उनकी पोजीशन छिन रही थी, उनकी इंपॉर्टेंस कहीं ना कहीं कम हो रही थी, क्योंकि मशीन्स ने टेक ओवर कर लिया था। इस वजह से क्या हुआ, लेबर मूवमेंट स्टार्ट हुआ एंड tradeunion बनना स्टार्ट हुई। तो अगर फ्रैंक टैननबॉम, टैननबॉम की बात करें तो as per him, uh, trade unions क्यों फॉर्म हुई? It was a spontaneous outcome in the growth, because of the growth of mechanization. Industrial revolution हुआ, मशीन्स ने वर्कर्स की जगह लेनी स्टार्ट कर दी, मशीन्स में काम होने लगा and which has led to the exploitation of workers. और इसी वजह से वर्कर्स क्या हो गए, रिबेल करने लगे, रिबेलियस हो गए। और इसी वजह से, क्योंकि रिबेलियस हो गए थे, आउट ऑफ रिबेल, उनके, उनके रिबेल की वजह से उन्होंने ग्रुप फॉर्म करा जिसको हम बोलते हैं tradeunion.
आई होप आपको ये चीज़ समझ में आई होगी। Scarcity consciousness approach of Selig Perlman और जॉब कॉन्शियसनेस अप्रोच। अब इन्होंने क्या बोला है, according to Perlman unionism developed because of workers' scarcity consciousness, which arose in the mind of workers because of the fact that the economic position could not improve beyond, beyond that which was barely sufficient to cover the minimum essential of an ordinary standard of living. अब इनके अकॉर्डिंग, सेलिग पर्लमैन के अकॉर्डिंग, अ, tradeunion इसलिए बननी स्टार्ट हुई क्योंकि जॉब्स की कमी थी, स्कैसिटी ऑफ जॉब्स थी। इसको हम स्कैसिटी ऑफ जॉब्स इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि उनको, वर्कर्स को ये समझ में आ गया था कि उनकी जो पोजीशन है वो एक पॉइंट के बाद चेंज नहीं हो सकती है, वो ग्रो कर करके बस यहीं तक पहुँच सकते हैं और यहीं तक रहेंगे। और ये जो पोजीशन थी ये क्या था, केवल सबसिस्टेंस लेवल था। सबसिस्टेंस लेवल का मतलब होता है ये वो पोजीशन थी जिसमें जो वर्कर्स हैं वो कब केवल अपनी बेसिक नीड्स को ही फुलफिल कर सकते हैं, उसके अलावा कुछ नहीं कर सकते। अगर वो चाहें कि एक, अ, अच्छा स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग उनका बने, एक अच्छी लाइफस्टाइल उनको मिले, तो ऐसा नहीं हो रहा था। जॉब्स की कमी थी, जो मिल रही थी वो भी उतनी नहीं थी कि उनको एक अच्छी लाइफस्टाइल दे सके। उनको पता चल गया था कि उनकी पोजीशन अब इम्प्रूव नहीं होने वाली अनटिल एंड अनलेस वो खुद इसके बारे में कुछ ना करे। And which is why they form trade union. वो एक साथ ग्रुप में आए और उन्होंने अपनी कंडीशंस को खुद से चेंज करने की सोची, क्योंकि उनको पता था कि जो, अ, कैपिटलिस्ट्स हैं, जो एम्प्लॉयर्स हैं, वो तो वो उनकी पोजीशन चेंज नहीं करने वाले हैं, वो तो उनको एक्सप्लॉइट करने वाले हैं। अब, अ, क्योंकि एम्प्लॉयर्स थे वो उनको जाहिर सी तौर पे उस लेवल का, अ, पैसा नहीं देंगे, अब क्योंकि उनके पास से पैसा जा रहा है तो जाहिर सी तौर पे वो कम देंगे पैसा। और इसकी वजह से क्या हो रहा था, इसकी वजह से उनका जो पोजीशन थी वो एक जगह स्टैग्नेंट थी, और यही था। और वो स्टैग्नेंट पोजीशन भी बहुत ही मिजरेबल पोजीशन आप बोल सकते हो, क्योंकि उसमें वो केवल आप, अ, जो उनकी बेसिक नीड्स होती हैं, एक ऑर्डिनरी स्टाइल होता है, ऑर्डिनरी स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग होता है, केवल वही फुलफिल कर सकते थे, और कभी-कभी वो भी नहीं हो पाता था। इसी वजह से उन्होंने सोचा कि सिंस खुद से हमारी इकोनॉमिक पोजीशंस इम्प्रूव नहीं होने वाली है, ए-, एक स्कैसिटी रहने वाली है जॉब्स की, विच इज़ वाई, क्योंकि लिमिटेड जॉब्स हैं, विच इज़ वाई उन्होंने ग्रुप्स फॉर्म करना स्टार्ट करे, और यही ग्रुप्स क्या है, ट्रेड यूनियंस है। आई होप आपको ये चीज़ समझ में आई होगी। So the fourth one is Webb's non revolutionary और इंडस्ट्रियल डेमोक्रेसी और evolutionary approach of trade union. तो इसके बहुत सारे नाम हैं, इवोल्यूशनरी अप्रोच बोल लो या नॉन रेवोल्यूशनरी अप्रोच बोल लो या उसको इंडस्ट्रियल डेमोक्रेसी अप्रोच बोलो, इस it is all one and the same thing.
So Sidney and Beatrice Webb, the dominant leaders of Labour Party of Britain, emphasized that the separation of the function. तो इनके अकॉर्डिंग क्या था कि जो फंक्शंस का सेपरेशन था, व्हाट फंक्शंस, पहला फंक्शन तो डायरेक्शन ऑफ इंडस्ट्रियल ऑपरेशन, जो भी ऑपरेशंस होते हैं उनका डायरेक्शन, जो कि कौन होता है, अगर कोई डायरेक्शन कर रहा है तो दैट मीन्स कि वो मैनेजेरियल लेवल का है वो, and the execution, I am sorry, and the execution, execution तो कौ-, अगर मैनेजर्स डायरेक्ट कर रहे हैं तो कोई वर्क को एग्जीक्यूट कौन करेगा, वर्कर्स करेंगे। यही जो सेपरेशन था between the functions were responsible for the emergence of unionism, especially in Britain. तो इनके अकॉर्डिंग क्या था कि जो इंडस्ट्रियल डेमोक्रेसी की कमी थी, एक पर्टिकुलर इंडस्ट्री में डेमोक्रेसी की कमी थी। When I am saying industrial democracy, it means कि पार्टिसिपेशन ऑफ वर्कर्स नहीं था, पार्टिसिपेशन को, अ, सॉरी, वर्कर्स को पार्टिसिपेट करने का मौका नहीं मिलता था, पार्टिसिपेट इनमें, इन किस में, इन पॉलिसी मेकिंग, क्योंकि इवेंचुअली जो पॉलिसीज बन रही हैं, मैनेजर्स जो मैनेजमेंट बना रही है पॉलिसीज, वो वर्कर्स के लिए बना रही है, एम्प्लॉयज के लिए बना रही है, लेकिन उनको उस पॉलिसी मेकिंग का हिस्सा नहीं बनाया जाता था, उनको नहीं पता चलता था कि हमारे लिए कौन से रूल्स आ रहे हैं, क्या, अ, अ, जो भी रेगुलेशंस वगैरह वो क्या हैं, उनको बस इम्पोज किया जाता था कि now this has become the rule and you have to follow that. तो ऐसे सिनेरियो में कहीं ना कहीं एक, अ, डिसरप्शन रहेगा अमंग बिटवीन द रिलेशनशिप, जो एम्प्लॉयर्स और एम्प्लॉयज़ का जो रिलेशन था वो ऑब्वियसली कॉर्डियल नहीं रहेगा। अगर इनको कॉर्डियल बनाना है तो क्या करना पड़ेगा, इंडस्ट्रियल डेमोक्रेसी को लाना पड़ेगा, और उसी इंडस्ट्रियल डेमोक्रेसी के लिए ही कहीं ना कहीं ट्रेड यूनियंस बनना स्टार्ट हुई, ताकि वर्कर्स को भी पार्टिसिपेशन का मौका मिले, जो डिक्टेटरशिप थी ऑफ द एम्प्लॉयर्स वो बंद हो। And when I am saying industrial democracy, तो इंडस्ट्रियल डेमोक्रेसी इन दोनों की बुक है जिसको बोला, जिसका जो नाइन, एटीन नाइनटीन सेवन में आई थी। और ये इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि कभी-कभी क्वेश्चंस आ जाते हैं बुक्स एंड ऑथर्स के। अच्छा, बुक्स एंड ऑथर्स से याद आया, मतलब, अ, अभी मुझे जस्ट क्लिक करा कि हाँ ये भी क्वेश्चंस आते हैं, तो मैं इस पे एक डिफरेंट, एक सेपरेट वीडियो बना दूंगी, छोटा सा वीडियो होगा जिसमें जो भी बुक्स हैं, जो भी, अ, रिनाउंड ऑथर्स हैं, हमारे जो प्रोपाउंडर्स होते हैं सोशलिस्ट, जो भी जिन्होंने industrialrelations में काम करा है, ए, वो सारे के सारे, अ, बुक्स एंड उनके रिस्पेक्टिव ऑथर्स, उस पर मैं एक वीडियो जल्दी लेके आऊँगी, क्योंकि कभी-कभी एक एक क्वेश्चन इनका भी आता है। इनफैक्ट इस ज़्यादातर ये मैच द फॉलोइंग्स में आ जाता है कि बुक्स दी होती हैं, then we have the authors, we have to match the books with with their respective authors. तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इंडस्ट्रियल डेमोक्रेसी इनकी एक बुक का भी नाम है जिसको 1897 में जो आई थी।
तो they have considered trade unionism to be the extension of democracy in the sphere of industry. Extension मतलब डेमोक्रेसी के लिए कहीं ना कहीं ये वर्कर्स साथ में आए, एक ग्रुप फॉर्म करा जो tradeunion थी। As per them trade unions are regarded at the institution for overcoming the managerial dictatorship. जो भी मैनेजेरियल डिक्टेटरशिप थी कि मैनेजर्स, अ, पॉलिसीज बनाते थे और कहीं ना कहीं उन पे फोर्स की जाती थी वर्कर्स पे, then they have to follow those rules. उनको इसी वजह से कहीं उनका एक्सप्लॉयटेशन भी होता था, क्योंकि जाहिर सी बात है अगर आप वर्कर्स को इन्वॉल्व नहीं कर रहे हो पॉलिसी मेकिंग में, आप उनको बस फोर्स कर रहे हो पर्टिकुलर रूल्स के, तो ज़रूरी नहीं है कि उनको सारे रूल्स सही ही लगें, क्योंकि केवल मैनेजर्स मिल के रूल्स बना रहे हैं तो वो अपने पर्सपेक्टिव से देखेंगे वो चीज़ को, उनको जो ठीक लगते हैं रूल्स वो, वो बनाएँगे। और ज़रूरी नहीं है कि मैनेजर्स को जो ठीक लग रहे हैं रूल्स एंड रेगुलेशन, जो पॉलिसीज़ ठीक लग रही हैं वो वर्कर्स को भी ठीक लगे। वर्कर्स को ठीक लगे इसके लिए वर्कर्स को इन्वॉल्व करना भी ज़रूरी होता है, और उसी चीज़ के लिए कहीं ना कहीं ट्रेड यूनियंस फॉर्म हुई। I hope आपको ये चीज़ समझ में आई होगी। So the fifth approach is classless society revolutionary approach by Karl Marx. अब कार्ल मार्क्स के अकॉर्डिंग जो tradeunion बनना स्टार्ट होती या tradeunion की फॉर्मेशन क्यों हुई थी, क्योंकि जो वर्कर्स थे वो क्या चाह रहे थे, वो जो कैपिटल स्ट्रक्चर था उसको डिस्ट्रॉय करना चाह रहे थे। वाई? क्योंकि कहीं ना कहीं वो जो कैपिटल स्ट्रक्चर था वो, अ, जो वर्कर्स थे उनको एक्सप्लॉइट कर रहा था, जो भी एम्प्लॉयर्स थे, क्योंकि उनके हाथ में हर चीज़ थी, वो एक, अ, ज़्यादा पावरफुल, अ, सिचुएशन में थे, पावरफुल पोजीशन में थे, और इसी वजह से वर्कर्स का एक्सप्लॉयटेशन भी बहुत हो रहा था। तो इसी स्ट्रक्चर को डिस्ट्रॉय करने के लिए ही tradeunion का फॉर्मेशन स्टार्ट हुआ था, tradeunion बननी स्टार्ट हुई थी। And also he said trade union was necessary to bring revolutionary and fundamental changes, क्योंकि एक्सप्लॉयटेशन हो रहा था, वर्कर्स का जो कंडीशन थी, सिचुएशन थी, उसको एक्स-, वो उनके साथ, अ, एक्सप्लॉयटेशन हो रहा था, उनकी जो सिचुएशन थी वो इम्प्रूव नहीं हो रही थी। In order to improve their social order, their social conditions, their working conditions, it was necessary कि tradeunion बने, और इसी वजह से tradeunion बनी थी ताकि जो उनका एक सोशल ऑर्डर है, एक पूरा कंडीशन है, सोशल स्ट्रक्चर है, वर्कर्स की सिचुएशन है, वर्कर्स, वर्कर्स का जो हालत है उसमें थोड़ा सा चेंज आए, उसमें थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट आए, और वो इम्प्रूवमेंट लाने के लिए it was important कि tradeunion फॉर्म हो, वर्कर्स एक साथ एकजुट होके जब काम करेंगे तो ऑब्वियसली वो रेवोल्यूशनरी चेंज, वो फंडामेंटल चेंज आएगा। And this is why trade union, uh, बनना स्टार्ट हुई थी। एंड ऑल्सो tradeunion जो थी, अब क्योंकि सी कैपिटलिस्ट एंड वर्कर्स, ये दो एक ग्रुप थे, क्योंकि पोजीशन पावरफुल पोजीशन पे थे कैपिटलिस्ट, जिनको यहाँ पर अगर मैं बोलूँ तो दो पर्टिकुलर नेम एक टर्म दिए गए हैं। पहला है बोर्जुआ, इसका प्रोनाउंसिएशन थोड़ा डिफरेंट है, I may be pronouncing it wrong also, but nevertheless it is bourgeois and proletariat. So bourgeois का मतलब है, इसको हम कैपिटलिस्ट बोल सकते हैं, पूंजीपति जो होते हैं जिनके हाथ में सारी पावर होती है। एंड प्रोलेटेरिएट कौन हुए? वेज अर्नर्स, श्रमजीवी जिसको हम हिंदी में बोलते हैं, वर्कर्स आप सिंपली बोल सकते हो। तो इन दोनों के बीच में प्रोलेटेरिएट एंड बोर्जुआ जो टर्म्स थे, इन दोनों के बीच में जिनको हम कैपिटलिस्ट एंड वेज अर्नर्स बोल सकते हैं, इनके बीच में जो कॉन्फ्लिक्ट था, वाई कॉन्फ्लिक्ट? क्योंकि कैपिटलिस्ट जो थे उनका पोजीशन जाहिर सी तौर पे एक पावरफुल पोजीशन में थे, वो कहीं ना कहीं उनके हाथ में पूरा का पूरा पावर था, इस वजह से वो कहीं वो वेजेस जो वर्कर्स थे उनको एक्सप्लॉइट भी इजीली करते थे, और इसी वजह से दोनों के बीच में कॉन्फ्लिक्ट था। तो उस कॉन्फ्लिक्ट का रिजल्ट था tradeunion. वो कॉन्फ्लिक्ट जो था जिससे ऑब्वियसली वर्कर्स खुश नहीं थे, अपनी कंडीशन से खुश नहीं थे, अपनी कंडीशंस को, अपनी स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को इम्प्रूव करना चाह रहे थे, जो एक ऑर्डर बन चुका था वहाँ पर, सोशल ऑर्डर, इकोनॉमिक ऑर्डर, उससे ऊपर उठना चाह रहे थे, उससे उसको चेंज करना चाह रहे थे, और इसी वजह से tradeunion की ग्रोथ हुई, tradeunion इमर्ज हुई। I hope आपको ये चीज़ समझ में आई हो। Now the sixth one is Gandhian trusteeship और Sarvodaya approach of trade union. तो महात्मा गांधी जी ने ये अप्रोच दी थी। According to him trade unionism is based on class collaboration rather than class conflict and struggle. Mahatma Gandhi, uh, Mahatma Gandhi's philosophy is based on Sarvodaya principle of truth, non-violence and trusteeship. तो इनका जो था, इनका जो अप्रोच था वो थोड़ा सा डिफरेंट था as compare to the previous ones. ये बोलते थे कि जो इंडस्ट्री uh, है वो एक फैमिली की तरह रहनी चाहिए, जिसमें uh, जो मेंबर्स हैं, चाहे वो uh, हमारा एम्प्लॉयर्स का ग्रुप हो या वर्कर्स का ग्रुप हो, वो एक हार्मनी में आके काम करेंगे तो अच्छा होगा। Trade union according to him क्या था, कहीं ना कहीं क्लास कोलैबोरेशन का फॉर्म था रादर देन क्लास स्ट्रगल। अभी तक हम क्या पढ़ते आ रहे थे, क्योंकि दो ग्रुप्स के बीच में कहीं ना कहीं एक इनहेरेंट कॉन्फ्लिक्ट था, एक इनहेरेंट स्ट्रगल थी, इस वजह से tradeunion इमर्ज हुई थी। But now according to Mister Gandhi, Mahatma Gandhi ji, उनका मानना था कि उन दोनों जो क्लासेस थी उनके बीच में कहीं ना कहीं कोलैबोरेशन जो थी वो रीजन था tradeunion का इमर्ज होने का।
He considers trade union as essentially reformist organization and institution which must be organized on the basis of assumption that capital and labors are not antagonist. मतलब वो दोनों एक दूसरे के ऑपोजिट नहीं है। When I am saying antagonist, इसका मतलब है कोई दोनों ही एक दूसरे के खिलाफ नहीं लड़ रहे हैं, वो दोनों they are supplement to each other. एक का होना दूसरे के होने पे ही निर्भर करता है और दूसरे का होना पहले के होने पे निर्भर करता है। सो, अकॉर्डिंग टू महात्मा गांधी, जो कैपिटलिस्ट थे, जो एम्प्लॉयर्स थे एंड वर्कर्स थे, वो क्या थे, एक दूसरे के पूरक थे। मतलब दोनों ही एक दूसरे को पूरा कर रहे हैं जाहिर सी तौर पे। तो दोनों अकेले अकेले इंडिविजुअली कोई इंपॉर्टेंस नहीं रखते हैं, केवल साथ में जब तक नहीं है तब तक उनकी कोई इंपॉर्टेंस नहीं है। They should be of, they should be a great family living in unity and harmony and capitalist looking for moral welfare of the workers. तो गांधी जी के अकॉर्डिंग जो सिंस फैमिली है वो लोग, और कहीं ना कहीं जो कैपिटलिस्ट थे वो एक, एक हायर पोजीशन पे है, तो रादर देन एक्सप्लॉइट करें, वो एक डिक्टेशन, डिक्टेटर की भूमिका निभाएँ। उनको क्या चाहिए कि वो एक पेरेंट के तरह काम करें। जब वो अपने आप को पेरेंट समझेंगे ऑफ the workers, तो वो उनकी भलाई के लिए काम करेंगे, उनके वेलफेयर के लिए काम करेंगे। और जब ऐसा होगा तो एक अच्छा, एक harmonious and cordial industrialrelations बनेगा। I hope आपको ये चीज़ समझ में आई होगी। Kerr and Associates general approach to trade unionism. Kerr, Dunlop, Harbinson and Myers observe that the workers' protest is inherent in the industrialization and offer an explanation of workers' process, protest which arises from the stress and strain of industrialization. तो उनके अकॉर्डिंग क्या था, workers often found their work distasteful and compensation never commensurate their contribution in the industry. तो क्योंकि इंडस्ट्रियलाइजेशन आ गया था, एक कहीं ना कहीं मशीन ने जगह ले ली थी, तो जो वर्कर्स थे उनका जो प्रोटेस्ट था वो इसलिए था क्योंकि उन इस इंडस्ट्रियलाइजेशन की वजह से उनको उन, कहीं ना कहीं स्ट्रेस हो गया था। वो अपने जो वर्क है वो उससे सेटिस्फाइड नहीं थे। उनको लगता था कि वो अगर काम कर रहे हैं सपोज हंड्रेड परसेंट, तो उसका उनको जो इन रिटर्न जो उनको मिल रहा है वो केवल फिफ्टी परसेंट मिल रहा है। तो उनको जो कॉम्पनसेशन मिलता था वो उनको ऐसा लगता था कि उनके लिए वो पूरा नहीं है, उनके लिए एट पार नहीं है। एट पार मतलब जितना वो हार्डवर्क दे रहे हैं उतना इन रिटर्न उनको नहीं मिल रहा है। और यही dissatisfaction from their work and in because उनको लगता था कि एक अनइक्वल ट्रीटमेंट हो रहा है उनके साथ, इसी वजह से ट्रेड यूनियंस कहीं ना कहीं वर्कर्स ने प्रोटेस्ट करना स्टार्ट करा और इसी अनइक्वालिटी की, अनइक्वालिटी के अगेंस्ट प्रोटेस्ट करना स्टार्ट करा, और यही कारण था उन ट्रेड यूनियंस के इमर्ज होने का।
Therefore, trade unions are formed as a means to protest against the unfair treatment, as an expression of resentment over the prevailing industrial system. तो जो प्रिवेलिंग इंडस्ट्रियल सिस्टम था उसके अगेंस्ट, उनके उस, उस सिस्टम से के लिए जो उनके मन में एक नेगेटिव फीलिंग थी, उनका जो वर्क था, उनको क्योंकि अपना वर्क से वो डिससेटिस्फाइड थे, उनको लगने लग गया था कि जो वो हार्ड वर्क दे रहे हैं उसके अगेंस्ट जो उनको वेजेस या सैलरी या कॉम्पनसेशन जो मिल रहा है वो उतना नहीं है जितना वो हार्ड वर्क दे रहे हैं। एक अनइक्वल कॉम्पनसेशन है, फेयर ट्रीटमेंट नहीं हो रहा उनके साथ, अनफेयर ट्रीटमेंट हो रहा है, उसी की वजह से वो प्रोटेस्ट करने लगे और इंडस्ट्रियल सॉरी ट्रेड यूनियंस का इमर्ज हुआ, इमरजेंस हुआ। आई होप आपको ये समझ में आया होगा। Control approach by G D H Cole. According to him, the ultimate objective of trade union is to have control of the workers over the industry. तो इन्होंने जो कोल थे, इन्होंने बोला था कि ट्रेड यूनियन इसीलिए बनी, इसीलिए फॉर्म हुई, इसीलिए इमर्ज हुई ताकि इंडस्ट्री पे कहीं ना कहीं वर्कर्स भी एक कंट्रोल स्थापित कर सके अपना, क्योंकि जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया डेमोक्रेटिक, अ, सोसाइटी नहीं थी, फुल फ्लेज कंट्रोल कैपिटलिस्ट का था, जो एम्प्लॉयर्स थे, जो पूंजीपति थे, उनका था। तो और वर्कर्स को बिल्कुल भी कहीं ना कहीं निग्लेक्ट किया जा रहा था, उनका कंट्रोल नहीं था, उनका काम था एग्जीक्यूशन, उनको जो बोला गया है उनको वो करना है, और वो वही चीज़ वर्कर्स को पसंद नहीं थी। तो क्योंकि वर्कर्स को था कि इंडस्ट्री पे उनका भी कुछ कंट्रोल हो, इसी वजह से with this, with this objective, the ultimate objective, trade unions का जन्म हुआ। Although the immediate objective may be higher wages, immediate objective जरूर हो सकता है कि हायर वेजेस और बेटर वर्किंग कंडीशंस हो, बट अल्टीमेटली उनको क्या चाहिए था, उनका जो इंडस्ट्री है उस पे कहीं ना कहीं कंट्रोल भी चाहिए था, और इसी वजह से ट्रेड यूनियंस का, अ, ट्रेड यूनियंस इमर्ज हुई। He said that it's only through class struggle one can escape capitalism. तो according to him, capitalism से अगर हमको छुटकारा पाना है तो कहीं ना कहीं क्लास स्ट्रगल, जो दो क्लासेस हैं एम्प्लॉयर्स और वर्कर्स की, उनके बीच में स्ट्रगल होगा, उनके बीच में struggle in which form, trade unions, अ, बनेंगी, ग्रुप्स बनेंगे, कहीं ना कहीं स्ट्रगल होगा, और इसी यही, अ, कहीं ना कहीं कारण बनेगा कि हम वो जो एक कैपिटल स्ट्रक्चर फॉर्म हुआ था उससे निजात पा सके, उससे दूर हट सके। आई होप आपको ये चीज़ समझ में आई होगी। Then industrial jurisprudence approach. According to S H Schleicher, the propounder of this theory, workers individually fail in bargaining with the employers for protecting their rights. In his view, trade unionism served as a means for workers to protect them in work. Such an approach of trade unionism Schleicher termed as system of industrial dis-, uh, jurisprudence. So according to him, Tradeunion इसलिए बनी क्योंकि अगर इंडिविजुअल वर्कर, अ, हो तो इंडिविजुअल वर्कर अपने राइट्स के लिए अकेला नहीं लड़ सकता है, उनके जो राइट्स हैं उसको वो अकेला नहीं प्रोटेक्ट कर सकता है, और इसी वजह से उन्होंने एक ग्रुप फॉर्म करा ताकि ग्रुप फॉर्म करने के बाद फिर वो इन अ ग्रुप अपने राइट्स को प्रोटेक्ट करें। जैसे कहते हैं ना कि एक से भले दो, तो सेम, अ, अ, सिचुएशन आप यहाँ समझ लो कि अगर कोई सिंगल इंसान अपने लिए लड़ रहा होगा, अपने राइट्स के लिए आवाज़ उठा रहा होगा, तो वो इतनी इम्पैक्टफुल नहीं होगी। एम्प्लॉयर्स के ऊपर दबाव कब बनेगा? जब ग्रुप ब-, ऑफ मेंबर्स मिल के एक साथ कोई चीज़ के लिए लड़ रहे होंगे, कोई चीज़ के लिए आवाज़ उठा रहे होंगे। और यही रीज़न था ट्रेड यूनियंस के इमर्ज होने का। In other words, employees cannot exercise control over the working condition in an industry through individual bargaining. Individual bargaining मतलब सिंगल सिंगल एम्प्लॉइज बार्गेन करके एक कंट्रोल नहीं एक्सरसाइज कर सकते थे उस पर्टिकुलर इंडस्ट्री पे वर्किंग कंडीशंस को इम्प्रूव करने के लिए। एंड क्योंकि उनको अपनी कंडीशंस को इम्प्रूव करना था, अपनी सिचुएशन को अपलिफ्ट करना था, इस वजह से उनको एक ग्रुप फॉर्म करना पड़ा ताकि वो कलेक्टिवली बार्गेन कर सके। और यही ग्रुप क्या है? ट्रेड यूनियन है। आई होप आपको ये चीज़ समझ में आई होगी। And this was it. I hope आपको ये जो ट्रेड यूनियन अप्रोचेस थी ये समझ में आई होंगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है please subscribe to my channel and share my channel with your friends. मैं नेक्स्ट वीडियो लेके जल्दी आऊँगी। एंड हाँ, जो मैंने अभी आपको इस, अ, इस वीडियो की स्टार्टिंग में बताया था कि रॉबर्ट हॉक्सी की जो टाइप्स ऑफ यूनियन है, प्लीज़ आप उसका जो मैंने वीडियो एक अलग से बनाया हुआ, आई बटन में क्लिक करेंगे आपको वो वीडियो मिल जाएगा, तो आप वो वीडियो भी देखिएगा। अ, that video is also equally important as this one. And I hope आपको ये सारी की सारी अप्रोचेस समझ में आई होंगी। स्टिल अगर कोई प्रॉब्लम हो, कोई क्वेरी हो, you can ask me in the comment section. So मैं नेक्स्ट वीडियो लेके जल्दी आऊंगी। Till then keep learning, stay connected with me and thank you.